एक बहतर स्वस्थे के लिए नियमित पानी पीए जाने की सला डॉक्टर भी देते हैं क्योंकि स्वस्थ शरीर के लिए जरूरी है पानी का शरीर में होना जल ही जीवन है कि कौहावत आपने जरूर सुनी होगी जिस तरह से एक पौदे को हराबरा रखने के लिए उसमें पानी डाला जाता है ठीक उसी तरह हमारे शरीर को भी स्वस्थ रहने के लिए पानी की बहुत ज़्यादा जरूरत होती है पानी की कमी होने से कई तरह की विमारी भी हो जाती है हाइड्रेशन जैसे समस्य आम तोर पर गर्मी के सीजन में हो जाती है गर्मी के समय में पसीने का इतना निकलना इससे पानी की कमी होना सुभाविक है शरीर में ताज की लाने के लिए पानी एहम भूमे का निबात है क्या आप जानते हैं पानी पीने का सही तरीका क्या है आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे पानी को खड़े ओकर कभी ना पिए हमारी बीजी लाइफ में हम अपने उपर बिल्कुल भी धियान नहीं दे पाते आफी जाने की जल्दियों या स्कूल जाने की जल्दियों जल्दबाजी में आप भूल जाते हैं कि आप पानी किस एंगल से पी रहे हैं जब भी आप खड़े ओकर पानी पीते हैं तो इसका सीधा असर किड़नी पर पड़ता है इसलिए कभी भी खड़े ओकर पानी नहीं पीना चाहिए पानी हमेशा ग्लास से ही पीए बोतल से कभी पानी नहीं पीना चाहिए पानी हमेशा ग्लास से ही पीना चाहिए क्योंकि जब भी हम बोतल से पानी पीते हैं तो एक एदू गोटी पी पाते हैं और इसके बाद हमारी प्यास अदूरी रह जाती है लेकिन जब आप ग्लास से पानी पीते हैं तो एक ही बार में हम सारा पानी पी जाते हैं जिससे की पानी की कमी तो पूरी होई जाती है और हमारी प्यास भी बुच जाती है इसके साथी आपको यह भी बता दे पोतल से पानी पीने पर उसका सारा प्रेशर एक साथ जाता है तो इससे पोषकता वो जो पानी में होते वो नस्ट्रोग जाते हैं इसलिए सही तरीका है कि आप ग्लास से ही पानी पीए ज्यादा ठंडा पानी ना पीए कई लोग फ्रीज से थंड़ा पानी की बोतल निकालते हैं और पीने लगते हैं ऐसे करने से स्वस्तों को नुक्षान पोस्ता है जादर थंड़ा पानी पीने से हाइड्रेशन सिस्टम गड़बर होने लगता है थंड़ा पानी से गले में खराश और जुखाम होने का डर भी रहता है गर्मी में ए कर जाता है और इसके साथ ही आगे चलके जोडों में दर्द रहने की समस्या भी हो जाती है इसलिए बैटकर अराम से पानी पीना चाहिए और है भी प्रास करें कि पानी को एक साथ ना पिए धीरे-धीरे करकर ही पीए गुंगुना पानी पीए गुंगुना पानी पीने से शर जुखाम होने पर गरम पानी भी बहुत फायदिमन्द होता है। दिन में कितने लीटर पानी पीना चाहिए। वैसे हर इंसान का शरी अलग-अलग होता है। और ऐसे में पानी के जरत भी अलग-अलग होती है। लेकिन मैं आपको आपके वजन के हिसाब से बताऊंगी कि आपको कितना पानी पीना चाहिए। 20 किलो वजन के हिसाब से 1 लीटर पानी पीना चाहिए। यदि आपका 40-50 किलो वजन है तो आपको 3-4 लीटर पानी पीना चाहिए। अगर आपका 80 kg वजन है तो आपको 4-5 लीटर पानी पीना चाहिए जो लोग मोटे हैं उन्हें जादा पानी पीना चाहिए क्योंकि पानी शरीर के अतरिक्त फैट को कम करने में मदद करता है रात को पानी तामे की बर्टन में रख दीजे और सुबह होने पे इस पानी को पीए 90 दिन तक ऐसा करने से यह शरीर के रोख प्रतिरूदक शमता को बढ़ाता है साथ ही अगर आपके मुहासे, दाने या त्वचर जैसी समंदित बिमारी है तो यह उनको ठीक भी करता है भोजन करने के करिब आदे घंटे पहले पानी पीना चाहिए, इससे खाना आसानी से पशता है तुरंत भोजन करने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए, क्योंकि इससे पेट फूल जैसे बिमारी भी हो जाती है नाने से आदे घंटे पहले पानी पीने से ब्लड प्रेशर की समस्या नहीं होती है सोने से पहले पानी पिये ऐसे करने से हार्ट अटेक का खत्रा कम होता है कसरत करने से पहले और बाद में एक ग्लास पानी पीने से हाइडरेशन की समस्या नहीं होती है साथी कसरत करने के बाद जो पसीन आता है पानी उसकी कमी पूर्ती कर देता है घर से भार निकलते समय पानी पीकर निकले भार से घर आने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए 10-15 मिनट भादी पानी पीना चाहिए एक ये बार में एक ग्लास पानी पूरा नहीं पीना चाहिए जिस तरह खाने के बारे में कहा जाता है कि खाना चबा चबा कर खाना चाहिए उसी तरह एक बार में पानी पीने की बजाए एक एक गूट करके अराम अराम से धीरे धीरे पानी पीना चाहिए ज्यादा पानी पीने का सेवन भी हो सकता है खतर्मक हलाकि पानी शायद ही कभी नुक्सान पहुचाता होगा लेकिन जब आप बहुत अधिक पानी पी लेते हैं तो किड़नी अतिरिक्त पानी को बहार नहीं निकाल पाती है इस से रख्ट में सोडियम के मातरा पतली हो जाती है जो जानलेवा भी हो सकती है इसके इलाभा अधिक पानी के सेवन से गुर्णते और हिर्दे पर भी अधिक दवाब पढ़ता है भोजन के बीच पानी पीने का खतरा बढ़ जाता है इससे खाना पच्छता नहीं और फेट फूलने जैसी समस्य हो जाती है इसलिए भूजन करने के बहादी हमेशा पानी पीना चाहिए सुबह सुबह कई लोग 4-5 गलास पानी पी लेते हैं इससे रक्त पतला हो जाता है सुबह हमेशा एक या दो से गलास पानी पीना चाहिए पसीना होते ही पानी पीने से बचे क्योंकि इससे जुखाम का खत्रा बढ़ जाता है तो आप आज की वीडियो से समझ गए होंगे कि पानी कैसे, कब और कितना पीना चाहिए वीडियो अच्छी लगयो तो लाइक शियो और सस्क्राइब जरूर करें